प्रवावी जिला जिले में बने वारे बूरी राथी नदी और आपती नदी पर बने बंदों के किनारे पहले सरकारी धन खर्च कर बंदों को कटान से बचाने के लिए बिलोर गुटेल का ब्रिच्चा रोपर किया गया और अब फिरी होने के कारण लगातार इन पेडों को काटा जा रहा है हो भी बिना किसी डर के आजिले के बूरी राथी नदी पर बने बंदे पर मिशोरी अथाना छेत के महरता में भिलोर गुटेल के पेड काटने और लंतिया गाओ के करीम नदी और बंदे के भी जामुन के जंगल से पेड काटने का मामला सामने आया जिस बबन भिवा का अपना ही तरक है कि इस प्रजाती की लखडी कटान से फिरी है इसी का फादा उठा कर लोग इस समय लगातार कटान कर रहे हैं इसमें हमारे भी भी पेड काट लेते हैं लेकिन पता नहीं चल पाता है ऐसे में जिले की वो सुबा में सड़क पर निगरा पानी रखे और लकडी माफिया उन पेड़ों की भी कटान कर लें जो बंधों पर कटान रोकने के लिए पहले लगाया गया और उसे बचा पाने में जिम्यदार फेर हो रहे हैं तो क्या फिरी प्रजाती के बिच लगाना ही गलत था या इनकी निगरानी ना कर पाना गलत है प्रजाती के लिए और समय समय पर प्रचारोपड के लिए प्राप्त लक्ष के अनुरूप हमने बहुत आया अपने बिक्षों को कारोपड किया था पौदों कारोपड कराय था जो धिरे धिरे बड़े हो गए उन बिक्षों से जिनमें अधिकांस गुटेल के बिच हैं जो जल्पलारवी छेतर में भी सर्वाइव करते हैं उनके बीज यहां वहां गिरते रहे और गिरने से तमाम ग्राम सभा की भूम पर लोगों के निजी कास्ट में बाग के किनारे नदी नालों में हर जगा पर यह गुटेल के ब्रिक्ष को गाए है वो धिरे-धिरे मोटे हो गए अब उस पें तमाम ब्रिक्ष जो इस वक्त काट रहे हैं शायद उसकी कोई उपयोगिता निकल आई है क्योंकि वो ब्रिक्ष ह ले जाया भी जा सकता है इसका लाब आउठै के कुछ इस लकडि के कटान करने माले जो वहां के व्यापारी हैं वो लालच देके कुछ हबारे भी ब्रिक्षों को काट ले रहे हैं क्योंकि ब्रिक्ष कटने के बाद पता ही नहीं लगता कि वो कहां से आया है तो इसलिए एक दिक्कत हो रही है लेकिन इसके लिए हमने रेंजितिकारी बांसी को खास्तोर से उनको अगाह किया है कि आप लगाता करें इस क्रब में उन्होंने मेरा कहले करीम 12 से 14 केस काते हैं और लगभग 2.5 लाग रुपे जुर्माना वसूला है